हलो दोस्तों एक बाफिर से बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ विश हुआ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में Watermark का कलर जो है उसको डार कैसे करते हैं ठीक है जैसे कि आपको यहां सामने स्क्रीन पर दिख रहा है Light Watermark इसका कलर अगर मैं डार करना हो तो हम कैसे करेंगे यह मैं पिक्चर वाटर मार्क यानि कि कस्टम वाटर मार्क के बारे में बता रहा हूँ आज का यह वीडियो है सवाल के जवाब में Microsoft World पर इससे पहले भी कई सारे important topic में cover कर चुका हूँ तो नीचे को बहुत सारे option मिलेंगे राइट साइड में चलिए और यहां देखिए यह है water mark का option इसके drop down पर क्लिक कर दीजे तो नीचे को कई सारे option मिलेंगे हमको जाना है custom water mark पे ठीक है बहुत असान है मतलब बस step by step समझते जाईए custom water mark पे जब हम click करेंगे तो यह देखिए छोटा सा window यहां पर open हुआ यहां पर आप देख सकते हैं printed water mark आपको लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा यहां पर आप देख सकते हैं कि यह wash out में tick mark लगा हुआ है इसका मतलब है कि रंग इसका हलका कर देना तो यहां से यह tick हटा दीजे ठीक है उसके बाद नीचे से apply पे click कर दीजे तो जैसे अपने apply पे click किया तो आप देखेंगे कि यहां से जो है water mark का कलर जो है वो dark हो गया बाकी यहां से close कर दीजे तो आप देख सकते हैं जो पहले light था water mark का dark color में आ गया ठीक है